तो माद 5 मिनिट में मैंने लॉण के लिए एपलाई किया और ये देखे मेरे लॉण कॉंग्रेचुलेशन सक्सेस्पली हो चुका है, मेरे को एक हजार रुपए की जरूरत थी, और ये देखे मेरे बैंक के खाते में एकदम लाइब आप देख पाएगे, सिर्फ मैने जारे ल लिंग देख रही है इस पर आपको टैप करना है और टैप करने के बाद इस तरीके से एक एपस आएगा इसको आपको इंस्ट्ल कर लेना है अब मैं आपको apply करना बताता हूं Apps को आपको open करना है open करने के बाद आपको इस तरीके से option आएगा जहाँ पर आप इसको agree and continue वाला जो option है आपको इस पर click करना है जैसे ही आप इस पर click करेंगे आप आएंगे इसके अगले page पर जहाँ पर आपको सारी टर्बैंड conditions उसके बाद उपर आई एग्री डू आल पर किलिक करके नीचे एग्री टू कंटीनू वाला जो अपशन है इस पर आपको किलिक कर देना है जैसे क्लिक करेंगे यहां पर हम एलाव अगेरा कर देते हैं allow करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपसे एक mobile number डालने के लिए बोला जाएगा तो आपको यहाँ पर अपना एक mobile number डाल देना है mobile number पर एक OTP जाएगा वो OTP आपको फिल कर देना है यहाँ पर यहाँ पर पर बाद यहाँ पर आपको आपको यहाँ इसको रखने चाहें उसको आप यहाँ से चूस कर लीजिगा अब आपको यहाँ पर अपना एक pen card number डाल देना है और यहाँ पर आपको verification कर लेना है अपने verify OTP की दोरा यहाँ पर हम आप देखेंगे apply now पर click करेंगे यहाँ पर आप जो भी loan लेना चाहें चाहे वो 10,000 से ज़्यादा का हो या 5,000 से तक का हो जैसे कि यहाँ पर आपको पूरी information स्रिफ आपके बारे में ही यहाँ पर भरना है बहुत easy है कोई कठिन नहीं है जैसे आपकी यहाँ पर आप purpose क्या purpose है आपका loan लेने का आपको education loan चाहिए या फिर आपका salary delay हो गई है या बहुत सारे option है कोई electrical सामन खरिदना है बहुत सारे option है आपके समय से कोई साभी चूज कर सकते हैं इस option को चूज करने के बाद फिर आपको अगला option आता है जिसमें आपसे married है और unmarried है यह पूछा जाता है दूसरा आपका यहाँ पर education के बारे में पूछा जाता है बहुत सारे यहाँ पर information है लेकिन यह केवल आठ दसी है जिनमें आपको कुछ नहीं है सिर्फ आपके बारे में पूछा जाता है, इनमें आप अपने हिसाब से सिलेक्ट कर लीजिगा, कोई बहुत जादा बड़ा नहीं है, इसमें एक option और आएगा, जिसमें आप से पूछा जागा, क्या आपने पहले कभी लॉन लिया है, तो आपको यहाँ पर no वाला जो option है, इ कर लेना है, सब कुछ भर लेने के बाद, अब आपको देखिए, यहाँ पर आता है, लिमेट चेक यह हो रही है, एकदम लाइव यह आपको दिखा रहा हूँ, मैं notify me, भेन, it's a approved, आप इस पर click कर सकते हैं, अगर आपके पास जादा समय नहीं है, आपको थोड़ा सा wait करना ह होगा, तो जैसे ही यह approved हो जाएगा, देखिए, मेरा approved हो चुका है, और यह message भी आचुका है, देखिए, मैं अभी आपको बताता हूँ, कि मेरे को कितने तक कर लोन यहाँ पर मिला हुआ है, तो अगर आप notify me पर click करते हो यहाँ पर, तो यहाँ पर in progress देखाएगा थोड़ रुपए की जो किस्त है हमारी वो आईगी, देखिए, यहाँ पर 461 रुपए की मेरे तीन किस्त हैं, और यह तीन महीने के लिए मेरे को loan अप्रूब हुआ है, और मैं तीन महीने में इसको अदा कर दूँगा, और मेरा जो एक हजार रुपए तुरंट आ चुका है, देखि यहाँ पर लिखा दिख रहा है, सेंडिंग टू यूर एकाउंट, यह मेरे खाते में पैसा भेज रहा है, अब देखिए, मैं एक दम लाइब आपको देखाऊंगा, देखते हैं क्या आता है, देखिए, मैसेज यहाँ पर आ चुका है, यह तो हाला कि वाटसप का आया है, और जब तक यह मेसेज बैंक से नहीं आता, तब तक हम कनफर्म नहीं मानेंगे, हम थोड़ा सा वेट करते हैं, आ चुका है, देखिए, यहाँ पर पेमेंट एक हजार रुबे का आ चुका है, और यह मैंने जो मेरा पेटीम बैंक है, मैंने उसमें डाला हुआ है, आप किसी कर लिएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप से अपस को इंस्टॉल कर लीजिएगा, और अपना लॉंड तुरंथी प्राप्त कर लीजिएगा,